नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very good evening to all of you people. This is your master teacher Harsh Priyam, जो कि आज आपको बताने वाले हैं कि कोई PCB वाला बच्चा या कोई पीसीएमबी वाला बच्चा, वैसे पीसीएमबी वाला तो ले सकता है आराम से CSE, लेकिन कोई ऐसा बच्चा जो PCB में था या PCB में है, माता पिता ने PCB लेवा दिया या उसने खुद ही से सोचा PCB लेंगे, लेकिन बाद में पता चला बेचारे को कि हमसे तो ना हो पा रहा है बायो, तो क्या वो CSE कर सकता है, ले सकता है? Is it possible? चलिए जानते हैं। ये सारे इंफॉर्मेशन जो भी मैं बताता हूं वो सब टेलीग्राम चैनल पर डालते रहता हूं, तो अगर नहीं सब्सक्राइब किया हो तो कर लेना, free of cost. Vedantu math JEE made easy, Telegram का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। हाँ भाई, तो क्या बायो स्टूडेंट स्विच कर सकता है? तो सबसे पहले ये जानते हैं चाहता क्यों है, क्यों करना चाहता है बच्चा। तो तुम क्यों चाहते हो, जरा जल्दी से बताओ चैट बॉक्स में। चाहते हो, कोई है यहाँ पे PCB वाला जो चाहता है कि हाँ सर हमको CSE जाना है? तो भाई देखो, कारण जो है वो बड़ा सिंपल सा है। पहला प्रोमिनेंट तो फेलिंग इन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मतलब मान लो नीट हुआ ही नहीं तुम्हारा, नीट का एग्जाम नहीं हुआ, या नीट जैसे और एग्जामिनेशन जो तुम देते हो मेडिकल के लिए वो हुआ ही नहीं, ये सबसे बड़ा कारण है। दूसरा कारण, perception about immediate and successful employment opportunities based on the job trends and package offers. क्योंकि डॉक्टर में कभी कोई वीडियो आज तक ऐसा देखा, highest package offered by, offered for doctors, या this hospital offers highest package for doctors, ऐसा नहीं होता, because वहां पैकेज का सिस्टम नहीं है। ऐसे कोई बड़े हॉस्पिटल्स का डेटा नहीं है कि भैया वो डॉक्टर को कितना पैसा देता है। और इंजीनियरिंग में ये बहुत अच्छे से दिखता है, because इसको दिखाया भी जाता है और दिखता भी है, हैं? और दूसरा तीसरा कि भैया इंजीनियरिंग में चार साल के बाद आपको पैसा मिलेगा ही मिलेगा हर हाल में। डॉक्टर में तो पता नहीं चार साल क्या, मतलब चौदह साल के बाद भी मिलेगा नहीं मिलेगा, कौन जानता है, भगवान मालिक है, है ना। तो अब मुद्दा ये है कि पहला तो वहां छह साल पढ़ो, छह साल पढ़ने के बाद फिर आप छह साल में आपको बहुत अच्छी तनख्वाह नहीं मिलती है, चालीस पैंतालीस हजार रुपये का स्टाइपेंड होता है डॉक्टर्स का। फिर आप दो साल आप एमडी करो, और वो एमडी के लिए तैयारी करना वो अलग दिक्कत। फिर एमडी करने के बाद आप आओ, तब आप डॉक्टर में बनोगे, और उसके बाद एक डेढ़ लाख रुपए, दो लाख रुपए जो भी मिलते हैं। अपनी प्रैक्टिस करोगे तब करोड़ों में कमाओगे, अपनी प्रैक्टिस के लिए बड़ा सा हॉस्पिटल चाहिए। तो बड़े ऐसे सारे दिक्कत हैं, तो इसलिए भी बच्चा चाहता है चलो यार CSE चलो हटाओ दिमाग खराब। फिर नेक्स्ट क्या होता है, PCB students with computer science as an optional subject might have a change in interest. और ये तो बहुतों के साथ होता है, बायो पढ़ पढ़ के पागल हो गए हैं सर, कुछ हो ही नहीं रहा है, क्या करें अब। और ऊपर से फिलेंथ्रोपा, स्टोमाटा, पता नहीं इसका आटा उसका जी, जीरा, पता नहीं क्या क्या पढ़ते हैं उस। बहुत सारे बच्चों को समझ नहीं आता, जैसे मेरे को कभी नहीं समझ में आता है। मैं दसवीं तक अच्छा था बायो में, बहुत अच्छा था, बट अगेन ये जितना सारा चीज़ घुस जाता है ना, वो प्लांट किंगडम, एनिकल, एनिमल किंगडम, तो वो प्लांट एनिमल, ब्रायोफाइटा, सेलोफाइटा, उसका आइटा इसका जाइटा, एकदम मामला ही सेट हो जाता है। मतलब मेरे से तो ना वो हो पाया था, तो भाई मेरे जैसे और भी तो होंगे ना जिनसे ना हो पा रहा होगा, तो वो बेचारे बच्चे भी चाहते हैं कि हाँ भाई computer science या कुछ ऐसा इंजीनियरिंग में अच्छा कर लें। अब तो क्या बायो वाला बच्चा बीटेक कर सकता है CSE से? तो देखो इसका जवाब है यस, सच बता रहा हूँ, इसका जवाब है यस। दिखाता हूँ कैसे। वैसे अगर जवाब नहीं होता तो ये सेशन ही नहीं बन रहा होता, नहीं तो हर बच्चा बोलता ना क्या पागलपन है, ये तो हमें भी पता था नहीं हो सकता है, फिर भी सेशन का के लिए बनाया आपने, तो हो सकता है। चलो देखते हैं कैसे। देखो ये मैं कहां से लेकर आया हूं, approval process handbook of AICTE दो हज़ार बाईस लेटेस्ट है All India Council of Technical Education, ठीक, सरकारी विभाग। ये क्या कहता है? कहता है कि इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के लिए, यहाँ पे ध्यान से देखिए, इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी के लिए चार साल के कोर्स के लिए बच्चा बारहवीं पास हो, किस किस सब्जेक्ट, या तो physics, maths, chemistry, computer science, electronics, this this this, यहाँ बायोलॉजी भी लिखा है, देखो information, biotechnology, blah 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 blah, और obtain at least 45% marks, blah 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 blah, passed in minimum three years diploma करे तो भी ये यूनिवर्सिटी या किसी कॉलेज में जा सकता है। ये इतना बड़ा नोटिफिकेशन का ये मतलब था दिखाने का कि बायोलॉजी वाला बच्चा जा सकता है, ठीक। अब एआईसीटीई तो कहती है कि हाँ भैया जा सकता है, हमको कोई दिक्कत नहीं है, तुम चले जाओ। लेकिन you can pursue BTech in computer science engineering, though most engineering colleges including the IITs and NITs require mathematics as compulsory subject. अब भाई यहाँ क्या करोगे, साहेब ने तो कह दिया, लेकिन यहाँ बाबू मान नहीं रहा है। मालिक ने कह दिया कि हाँ जाके पैसे ले लो, लेकिन ये छोटा मुनीम पकड़ के तुमको घुमा रहा है, नहीं अलाउ करेगा क्योंकि इनको मैथमेटिक्स कंपलसरी होता है, ठीक। तो but there are some universities that provides this opportunity for PCB students. अब मुद्दा क्या है ना कि सारे लोग बदमाश हो जाएँ तो हो जाएँ, कुछ ऐसे हमेशा होते हैं जो ईमानदार होंगे, बट वो खोजना मुश्किल है, बट खोजोगे तो मिल जाएगा। तो ऐसी कुछ यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस हैं जो कहती हैं बच्चों को कि बेटा तुम बायो ना भी, मतलब बायो रखे हो, मैथ्स नहीं भी रखे हो, तो भी हम तुमको अपने यहाँ इंजीनियरिंग करेंगे, देंगे, और वो भी इंजीनियरिंग का computer science जैसा इंपॉर्टेंट ब्रांच देंगे, कहती हैं। चलिए अब हम आप और दिखाते हैं। तो देखिए, some of the top universities that offer BTech in CSE, CSE for PCB student. ऐसा नहीं है सिर्फ बातें बता रहा हूं, कौन कौन सबसे इंपॉर्टेंट और बड़ा Delhi technical university, DTU, Delhi university के अंडर में आता है, बहुत ही बेस्ट का कॉलेज है, टॉप कॉलेज है, जेईई मेंस के बहुत ही अच्छे रैंकर्स वाले यहाँ जाते हैं, इतना बढ़िया कॉलेज आपको PCB वालों को अलाउ करता है। फिर दूसरा Vellore institute of technology, private में बहुत अच्छा कॉलेज है, बहुत सारे बच्चे नाम सुने होंगे, जानते हैं, <clears throat> अलाउ करता है। Manipal institute of technology, Birla institute of technology and science, BITS Pilani, Pilani क्या बिट्स के तीन कैंपस है, पिलानी, हैदराबाद, गोवा सब। फिर एमिटी यूनिवर्सिटी, और ये तो मैंने चार पांच छह खोजे हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे हैं, तो अगर तुम खोजोगे सही से मिल जाएगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। एडमिशन, अच्छा बच्चा एक पूछ रहा है कि सर तो फिर इसका अगला सेशन बनेगा क्या कि can PCM students do MBBS? Good one, I like it. बेटा देखो मुद्दा क्या है ना, PCB वाला इधर आ जाए तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करे, जोड़ तोड़ करे, मशीन वह बना लेगा। नहीं मशीन बना तो एक आध दो को यही होगा ना, तरवा इधर से उधर गलत जुड़ जाएगा। लेकिन सोच के देखो, सोचो नहीं सोचो कि अगर इधर मैथमेटिक्स वाला बायो में घुसा और थोड़ा इधर का उधर हो गया, उस सर हम एक्चुअली ये वाला काटना था, इसका स्किन काटना था, गलती से नस कटा गया, अब क्या करें बताइए।
अब तो वहां पे सर भी कुछ नहीं कर पाएंगे ना, जो उसके सीनियर हैं, जो डॉक्टर हैं, जो भी हैं। अब काटना था यहाँ का स्किन, या मान लो देना था ऐसा इंजेक्शन, वो सर शिट गलती से वो इंजेक्शन में दवाई की जगह पानी भरा गया सर, सॉरी सॉरी सॉरी, तो निपट लेगा आदमी, निपट लेगा भाई। तो इसलिए ऐसा नहीं होता, वाइसे वर्सा नहीं पॉसिबल है। पीसीएम वाला अगर उधर एमबीबीएस में घुसने लगा ना, फिर तो मैं तो नहीं जा रहा किसी डॉक्टर के पास, फिर तो मैं अपना इलाज स्वयं कर लूंगा, दादी माँ के नुस्खे से काम चला लूंगा, डॉक्टर के पास ना जाऊंगा, फिर मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए बेटा अदर वे राउंड पॉसिबल नहीं है। एडमिशन रिक्वायरमेंट्स में वैरी, <laughs> एडिशनल एंट्रेंस एग्जामिनेशंस वगैरह कहीं कहीं हो, हो सकते हैं। It is recommended to check the eligibility criteria and admission requirements for PCB student, देख लीजिएगा तब आगे बढ़िएगा। आगे बढ़ते हैं। Warning, PCB students who want to pursue btech cse should be willing to study mathematics. ये जरूरी है बिकॉज आपने पढ़ा नहीं इलेवन ट्वेल्थ में, ठीक है, बट आगे चल के आपको पढ़ना ही पड़ेगा, इसके लिए आप तैयार रहिएगा, बिकॉज बिना मैथमेटिक्स से सीएसई या कोई भी इंजीनियरिंग अधूरा है, है ही नहीं, ठीक। मैथमेटिक्स इंटीग्रल पार्ट होता है बीटेक का। सीएसई हाईली कॉम्पिटिटिव फील्ड है, तो यहाँ पे आपको कंपटीशन के लिए भी तैयार होना होगा। स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन मैथमेटिक्स से ही हो सकता है, मैथमेटिक्स बहुत हेल्प करता है। एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिखा दूं, जैसे सेमेस्टर वन सेमेस्टर टू किसी भी बीटेक कोर्स का, सीएसई का नहीं दिखा रहा हूँ, किसी भी बीटेक का, उसमें मैथमेटिक्स वन मैथमेटिक्स टू रहता ही है, सेमेस्टर वन सेमेस्टर टू, और पर्टिकुलरली computer science में सेमेस्टर थ्री में भी रहता है प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स। तो आपको डेढ़ साल कम से कम मैथमेटिक्स पढ़ना है, वन पॉइंट फाइव ईयर्स कॉलेज में, तो इसलिए इतना इंपॉर्टेंट है मैथ्स, ठीक। आगे बढ़ते हैं। computer science ज्यादा डिमांड में है, तो ज्यादा डिमांड में है तो ज्यादा कंपटीशन होगा, इसीलिए there are several benefits of biology students pursuing computer science education. अब ये बहुत रेयर है, समझिए क्यों। नब्बे प्रतिशत बच्चा तो वो होगा जो कि मैथमेटिक्स वाला होगा, सब मैथ्स जानते हैं। अब अगर मान लो कोई ऐसा मशीन बनाना है जिस मशीन में, जैसे तुम लोग देखे होगे कि आज के डेट में वो अमेजॉन वगैरह पे ना एक मशीन आता है कि थोड़ा सा यहाँ पे ऐसा पुट से मारो, यहाँ से खून निकलेगा और ब्लड शुगर नाप लिया जाएगा। बूढ़े लोग मंगाते हैं अपना ब्लड शुगर चेक करने के लिए। फिर तुमने देखा होगा कि अमेजॉन पे मशीन आता है ब्लड प्रेशर मशीन, चेक कीजिएगा दिखेगा। वो बड़ा सिंपल सा होता है, ब्लड प्रेशर का ऐसा पट्टी सा बांधता है और वहां पे क्लिक कीजिए, ब्लड प्रेशर चेक हो जाएगा। लेकिन आज से पाँच दस साल पहले ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए डॉक्टर के पास जाना पड़ता था, बिकॉज वो ऐसा स्टेथोस्कोप लगाता था, फिर यहाँ चेक करता था। तो प्रोसेस एडवांस हो गया। अब एडवांस कैसे हुआ? मशीन की मदद से। वो मशीन बनाया किसने? डॉक्टर ने। लेकिन डॉक्टर को मशीन बनाना तो नहीं आता ना। तो एक ऐसे इंसान ने जिसको बायोलॉजी भी आता था और मशीन भी आता था, मशीन और बायोलॉजी जिसको, जिस इंसान को दोनों आता था, उसी ने ऐसे ऐसे मशीन डिजाइन किए जो डॉक्टर्स यूज कर सकते हैं। समझ पाए? तो इसीलिए बायोटेक्नोलॉजिस्ट, ऐसा इंसान, ऐसा computer science इंजीनियर जिसको बायो आता है, वो लोग यूनिक कॉम्बिनेशन होते हैं। तो यूनिक कॉम्बिनेशन होते हैं तो उनकी डिमांड होती है ज्यादा। समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो लाइक करते चलो भैया, जरूरी है।
High demand for jobs and diverse career opportunities. High demand होता है, wide range of career opportunities होता है, बिकॉज बहुत यूनिक कॉम्बिनेशन है। Skills in both biology and computer science बहुत ही रेयर मिलता है। आ, तो क-, कुछ करियर जो इसमें देखते हैं वो क्या, bioinformatics scientist, biomedical engineer, medical engineering, imaging specialist, फिर data scientist, software developer, cyber security, ये सब कुछ बायो में डॉक्टर्स को ज़रूरत पड़ती है, तो अच्छा करियर बनता है। आगे बढ़े, कॉम्पिटेटिव सैलरी, तो भाई जाहिर सी बात है जब कम लोग हैं तो ज़्यादा डिमांड होगा, ज़्यादा डिमांड होगा सैलरी ज़्यादा होगी। जैसे आप इन, इन प्रोफाइल्स पे देखो एवरेज सैलरी ऐसी है छः से पैंतालीस लाख, चार से सैंतालीस लाख, तो तुमको सब जगह दिख रहा होगा पाँच सात लाख बेयर मिनिमम उतना तो मिल ही जाता है। कई सारे इंजीनियरिंग फील्ड्स में इतना नहीं मिलता बेयर मिनिमम। मैकेनिकल में चले जाओ दो तीन लाख रुपया, माइनिंग में चले जाओ और एक लाख रुपए में काम करवा देगा, समझ रहे हो। तो ये सब फायदे हैं। आगे बढ़ते हैं, बस दैट्स इट, अब इससे ज़्यादा आगे कितना बढ़े। तो भाई मुद्दे की बात यह है कि PCB वाले बच्चे कर सकते हैं इंजीनियरिंग, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा फील्ड है, बट सोच समझ के आगे बढ़िएगा। अगर आप PCB में हैं तो आप इंजीनियरिंग की तरफ आ रहे हैं तो आपका स्ट्रॉन्ग विल होना चाहिए, मैथमेटिक्स से थोड़ा प्यार होना चाहिए, ये सब ज़रूरी है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि इन्फॉर्मेशन आपके काम का होगा। आप अपने उन दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा जिनके लिए ये इन्फॉर्मेशन ज़रूरी हो, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिए और कोई भी और ज़रूरत हो चैट बॉक्स नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। See you all in the next session, bye bye.